हेलो फ्रेंड्स, M-Champion Mahipab आज हम जावा में थ्रेट्स के बारे में सीख नहीं जा रही हैं तो जावा हमें थ्रेट्स को इंप्लिमेंट करने के लिए थ्रेट्स को यूज करने के लिए एक थ्रेट नाम की क्लास प्रोवाइट करता है तो जब भी हम उस class को अपनी class में inherit करते हैं तो हम threading का concept यूज़ कर सकते हैं ओकी तो हमें thread की जुरूरत क्यों पड़ती हैं जब हम चाहते हैं कि हमारे कुछ processes multiple process एक साथ एक साथ execute हो simultaneously execute हो तो वहां पर हमें thread के concept की जुरूरत पड़ती हैं जैसे माल लीजी आप अपना एक program मना रहे हैं जिसके अंदर आप चाहते हैं कि एक watch right corner पर चलती रहे आपका जो name है वो left to right travel करता रहे हैं and many more things एक साथ execute होती रहें तो वहां पर हमें threads की जुरूरत पड़ती हैं वहां पर हमारे multiple processes simultaneously एक साथ execute होते हैं ओके तो आईए देखते हैं किस तरह से हम अपने इसको execute thread को use कर सकते हैं तो सबसे पहले यहां पर मैंने class ली class abc इसके अंदर मैंने extends कराई thread class तो means यह हमारी thread class है thread हमारी paste class बनी तो इसमें एक function होता है run run function क्या करता है run function के अंदर हमें वह statement लिखनी होते हैं जो कि thread जब execute होता है तो वह चलें तो मैं यहां पर simply एक लूप चला रहा हूं जो कि जिरो से लेकर आई की value 5 तक चले एंड आई की value प्रिंट करें एंड एक thread का एक function होता है get name यह क्या करता है उस thread जो हम चला रहे हैं उसका name provide करता है यहां पर मैं क्या कर रहा हूं उसका name and value 5 प्रिंट हो रहे हैं simply यहां पर मैंने abc class को close कर दिया तो यह बन गया हमारी एक class abc जो की thread है then हम क्या करेंगे हमने main class नाई thread ex1 जिसके अंदर मैंने main function को शुरू किया and उस function के अंदर मैं abc class के तीन object बनाता हूं a b and c then start एक function है जो की thread class में पड़ा है जैसे हम a dot start करते हैं यह thread बन जाता है और execute होता है बी dot start हुआ वो भी एक thread बना execute होगा and c dot start हुआ वो भी एक thread बनेगा और execute होगा ओके तो यहां पर हम तीन thread बना रहे हैं एक एक class के ओके तो आईए इसको execute करते हैं compile करते हैं और देखते हैं किस तरह से हमारा program चलता है मैंने इसे save किया है thread ex1 नाम से जी के अंदर जावा में compile करने के हम करेंगे java c thread ex1 dot java यह compile होगए and run करने के लिए हम करेंगे thread ex1 यह देखिए यह चल रहा है कि सबसे पहले thread बन चला जीरो टू जीरो टू टू वन जीरो वन टू जीरो वन टू जीरो वन टू जीरो वन टू जीरो टू मेंस कोई sequence नहीं है simultaneously तीनो execute हो रहे हैं और यह विदिन जो एक्सचेंज होता है processes का within mini microseconds में होता है तो हम यह लगता है कि तिनों program आरे एक साथ चल रहे हैं तो यहां पर है thread का concept कि इस तरह से हम thread को use कर सकते हैं तो यह है thread के बरे में thank you very much